नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आज की वीडियो में हम एआई को थोड़ा और एक्सप्लोर करेंगे, एआई के बारे में जानेंगे। बहुत सारे लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट की थी कि कुछ एक वीडियोस आप इन चीज़ों पे भी बनाइए जो कि हेल्पफुल रहेंगे सभी के लिए, और क्या क्या इनकी एप्लीकेशंस रहेंगी, किस तरह से आप एज ए स्टूडेंट यूज़ कर सकते हैं, अगर आपके किड्स हैं उनको किस तरह से हेल्प जो है एआई से मिल सकती है। बहुत सारी चीज़ें आज की डेट में हो रही हैं, तो इसी को आगे बढ़ाते हुए आज का वीडियो लेके आए जिसमें हम आज ChatGPT को एक्सप्लोर करेंगे। जो एक चीज़ें मैं एक्सप्लोर कर चुका हूँ इसके बारे में, ChatGPT के बारे में, वो आपके साथ शेयर करूँगा। उम्मीद करूँगा कि आपको बेनिफिट इससे मिलेगा, आपको कुछ एक कैपेबिलिटीज़ एआई की जो अभी तक पता नहीं होंगी इस वीडियो से समझ में आएंगी। तो बहुत ही रॉ वीडियो रहने वाला है, इसमें हम लोग कुछ ऐसा नहीं करने वाले हैं कि आपको इंस्टेंट नॉलेज या इंस्टेंट समराइज कर देंगे कंटेंट को। It's just going to be exploratory video जिसमें मैं कुछ एक चीज़ एक्सप्लोर करूंगा, उससे जो इन्फॉर्मेशन हमें मिलेगी वो एक दूसरे के साथ हम शेयर कर सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर वो डाउट पूछिएगा, I try to solve it out. और किस तरह से हम एआई से अपनी प्रॉब्लम्स जो हैं वो उनका सोल्यूशन हम ढूंढ सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। I just be very raw. अगर कोई क्वेश्चन डालने हैं तो इसी तरह से जो भी इंस्टेंटली मेरे माइंड में उस वक्त आएगा तो I try to do that, right. तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि ये जो एआई है, ArtificialIntelligence है, या जो LanguageModels हैं, ये क्या रहते हैं, क्या इनका यूज़ रहता है। तो सबसे पहले जब हमने जाना कि ChatGPT जैसे सॉफ्टवेयर्स या आपका LanguageModels वो डेवलप हो चुके हैं और बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे हमारी डे टू डे लाइफ में, हमारी स्टडीज़ में, बहुत सारी रिसर्च में, बहुत सारी चीज़ों में इनका यूज़ किया जा सकता है। तो एक नई फील्ड जो है, एक रिवोल्यूशनरी फील्ड जो है वो इन्वेंट हुई है, ये बहुत सारे लोगों का मानना है। और इसके जो है आगे कंसिक्वेंसेस बहुत बहुत सारे रहेंगे हर एक एरिया में, राइट। तो सबसे पहले जो है इसको जो इसके बारे में बताया गया वो कौन सी कंपनी थी, हम सभी जानते हैं, ओपन एआई। तो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा ओपन एआई, वहाँ से शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। तो गूगल में हम लोगों को सभी को आदत होती है कि आप गूगल से जो है वो स्टार्ट करते हैं सर्चिंग। ये भी चेंज होने वाला है, आप मे बी इन फ्यूचर किसी एआई से अपनी सर्च स्टार्ट करेंगे तो इसी चीज़ को एक तरह से ट्रेंड को शिफ्ट करने वाली चीज़ आप मान के चल सकते हैं। और जब एआई में हम लोग आते हैं तो बहुत सारी चीज़ें अलग हो जाती हैं as compare to just googling things. तो ओपन एआई को जब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो एक ओपन एआई की वेबसाइट जो है वो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। और बहुत सारी यहाँ पे चीज़ें हैं, रिसर्च, एपीआई, ChatGPT, इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ट्राई ChatGPT, तो यहाँ से भी आप डायरेक्टली जो है वो अपनी जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है शुरू कर सकते हैं। I am already registered, तो मेरे लिए कन्वीनियंट है कि मैं डायरेक्टली जो है अपने पेज पे जा सकता हूँ, ChatGPT के पेज पे जा सकता हूँ and start exploring things. Next आपके पास यहाँ पे आता है कि learn more about OpenAI. तो ये भी चलिए थोड़ा सा जान लेते हैं कि ओपन एआई क्या है। OpenAI is a AI research development company. ArtificialIntelligence के ऊपर जो भी काम हो रहा है तो बहुत ज़्यादा काम इस पर्टिकुलर कंपनी में हो रहा है। इनका जो मिशन है, कंपनी का जो मिशन है, that is to ensure artificial general intelligence benefit to all humanity. तो ओपन एआई की बहुत इंटरेस्टिंग हिस्ट्री है, अगर आप इसको पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें पता लगेंगी। ओपन वर्ड इसमें यूज़ किया है तो एक तरह से उनका मिशन शुरू में तो ये था कि प्रॉफिट नहीं कमाना है, लेटर ऑन आप जानते हैं कि जहाँ पे भी ऐसी चीज़ें होती हैं, ब्रेक थ्रू टेक्नोलॉजीज होती हैं, वहाँ पे थोड़े बहुत जो फाइनेंशियल कंसिक्वेंसेस हैं वो तो रहते हैं। लेकिन नाम से आप देख रहे हैं ओपन एआई, और मिशन में भी आप देख रहे हैं कि सभी को उसके बेनिफिट देना जो है वो इनका मिशन स्टेटमेंट है, बट अभी की डेट में आप देख रहे हैं कि अगर आप ChatGPT 3.5 यूज़ कर रहे हैं वो तो फ्री है, लेकिन अगर आपको एडवांस करना है, उसको 4 यूज़ करना है तो you have to pay it. So I don't know. Mission is to ensure artificial general intelligence benefit to all humanity, but, but with, with little bit, uh, very minor cost, I guess. Anyways, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे, uh, विजन जो है वो कंपनी का क्लियर है, आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं, डिटेल में पढ़ सकते हैं। We are building safe and beneficial AGI, but will also consider our mission fulfil in our work aid others to achieve this outcome. तो बहुत ही नोबल एक तरह का, uh, विजन और मिशन है इस, इस कंपनी का। तो इस कंपनी ने काफ़ी ब्रेक थ्रू technology डेवलप की है और जिसको हम जानते हैं by the name of ChatGPT. तो शुरू करें ChatGPT को। आई होप कि थोड़ा बैकग्राउंड क्लियर हुआ है ChatGPT को। अगर ChatGPT को ट्राई करने के लिए आपको यहाँ पे जाना होगा। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा I will be automatically diverted to that the page where I am using my ChatGPT for various, uh, various things. तो आप देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि ChatGPT 3.5 ये मॉडल जो है वो यूज़ किया जा रहा है क्योंकि फ्री है। अगर आप इसको अपग्रेड करना चाहते हैं 4 में तो आपको यहाँ पे, uh, पैसे पे करने पड़ेंगे। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आप देखिए यहाँ पे आपका फ्री प्लान है, आपके पास अनलिमिटेड मैसेजेस, uh, के ऑप्शंस हैं, लेकिन आपका जो मॉडल है थोड़ा पुराना है, 3.5 मॉडल है। इसके केस में आपके पास 4 है जो कि मोर रिफाइंड मॉडल है, एक्सेस टू ChatGPT 4, तो इसमें गलतियों के चांसेस कम है, अवेलेबिलिटी भी ज़्यादा है। साथ ही साथ डेल ई जो है जो कि इमेजेस के लिए होता है तो वो भी आपको अवेलेबल हो जाता है इसमें। तो ये जो है बेसिक, ChatGPT का आप देख पा रहे हैं दो, one is free plan, second one is plus plan. Okay, तो यहाँ पे इसको मिनिमाइज़ कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि एक इंटरफेस देख रहे होंगे जहाँ पे ओपन एआई का लोगो है और एक क्वेश्चन है, how can I help you today. So chat the word indicates कि आप इसके साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, और कुछ एक एग्जाम्पल भी हैं जिनको हम एक्सप्लोर कर सकते हैं। लेफ्ट साइड पे आप देखेंगे यहाँ पे आपकी चैट हिस्ट्री आ जाती है, जो भी आपने चीज़ें सर्च की होंगी, एक्सप्लोर की होंगी, जो भी कंटेंट आप जानना चाहते हैं, जिसके बारे में भी आप पूछना चाहते हैं, तो वो यहाँ पे आ जाता है। और ChatGPT 4 में आपके पास बहुत सारी कैपेबिलिटीज़, आप अपना एक चैट बॉट क्रिएट कर सकते हैं, बहुत सारी अलग चीज़ें हैं। अभी हम लोग chat three point, ChatGPT 3.5 पे फोकस करेंगे और यहाँ पे देखेंगे चार ऑप्शंस आपके पास हैं। तो यहाँ से भी आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग सकता है कि किस तरह से इसको यूज़ करना है। अगर आप घबरा रहे हैं ArtificialIntelligence के वर्ड से तो बिल्कुल मत घबराइए, बहुत ही ईजी है इसको यूज़ करना। और सबसे इंटरेस्टिंग बात मुझे ChatGPT की या किसी भी एआई मॉडल की ये लगती है कि आपके पोटेंशियल को मल्टीप्लाई करके आपकी जो एफिशिएंसी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ाया, बढ़ा सकता है कोई भी एआई सिस्टम। तो अपने आप को ट्रेन कीजिए एआई को यूज़ करने के लिए, उस पर फोकस कीजिए। और रादर अब लर्निंग प्रोसेस थोड़ी सी चेंज होने वाली है क्योंकि आपको मेमोरी बेस्ड चीज़ें जो हैं वो शायद कम करनी पड़े अगर आप स्टूडेंट हैं, और आपको कुछ अलग तरह की चीज़ें सीखनी पड़ेंगी, किस तरह से आपको एआई से आंसर लेना है, किस तरह से बेस्ट आंसर लेना है। तो बहुत सारी चीज़ें जिसको प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग भी कहा जाता है, राइट। तो प्रॉम्प्ट जो वो टेक्सुअल इन्फॉर्मेशन है जो आप सबमिट करते हैं ChatGPT में, फिर आप रिस्पॉन्स आपको मिलता है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। एनीवेज, तो आप एग्जांपल देखिए यहाँ पे हेल्प मी पिक, तो अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो an outfit that outfit that will look good on camera, तो इस तरह से भी आप पूछ सकते हैं। If I click on this one तो देखिए I have a photo shoot tomorrow, can you recommend me some clothes और outfit options that will look good on camera.
तो आपने ये क्वेश्चन एक तरह से पूछा और आपको रिस्पॉन्स मिला है इस तरह से कि कैसी कैसी चीज़ें आपको करनी चाहिए, किस तरह के कलर आपको यूज़ करना चाहिए, किस तरह से आपका पैटर्न होना चाहिए, बैकग्राउंड, टेक्सचर लेयर्स, बहुत सारी चीज़ें आपको जो है वो बता दी हैं। फॉर एग्जांपल कोई बेल्ट ज्वेलरी, उसके बारे में भी आप पूछ सकते हैं। आई मीन एक जनरल जनरल सी इन्फॉर्मेशन आपके पास आ गई है, राइट। तो इस तरह से आप पूछ सकते हैं। Second question, suggest fun activities. अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो क्वेश्चन है आपके पास, can you suggest me fun activities for family of four to do indoor और rainy day, on a rainy day. तो इंडोर एक्टिविटीज़ uh, के ऑप्शंस आप पूछ सकते हैं कि कौन कौन सी एक्टिविटीज़ uh, हम कर सकते हैं, अभी कौन सी गेम खेल सकते हैं। आप एक एग्जांपल दे सकते हैं। आपके पास देखिए यहाँ पे इंडोर गेम्स के ऑप्शन आ जाते हैं, तो इसमें आप पिक कीजिए। और साथ ही साथ आप ये भी पूछ सकते हैं कि इन पर्टिकुलर गेम्स को किस तरह से खेला जाता है, राइट। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। देखते हैं थर्ड ऑप्शन हमारे पास क्या है, डिज़ाइन ए डेटाबेस स्कीमा। थोड़ा सा डेटा साइंस की तरफ चले गए और किस तरह से कोई डेटाबेस क्रिएट किया जाता है तो उसके बारे में भी आप जान सकते हैं। यहाँ पे आपके पास स्मार्ट स्टोर के बारे में डेटाबेसेस अगर आपने जनरेट करने हैं तो उसकी इन्फॉर्मेशन कैसी रहेगी, तो आपको वो स्कीम मिल जाती है। देखिए इस तरह की चीज़ें जो आपको कलेक्ट करनी है, ये जो बेस्ट डेटाबेस जनरेटिंग ऑप्शंस आपके पास आ जाते हैं। तो डेटाबेस की तरफ भी इसमें आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। अब नाम अगर आपने पूछने हैं तो देखिए नाम आप किसी भी चीज़ के बारे में पूछ सकते हैं, तो निकनेम्स के ऑप्शंस आ रहे हैं, राइट। तो ऐसी चीज़ें जो आपके मन में आ रहा है ना वो आप पूछ सकते हैं। अब पूछने का तरीका ये, इस पर आपको काम करना है, किस तरह से क्वेश्चन पूछना है और आप में आप एक्चुअली जानना क्या चाहते हैं उसको कैसे आप डिज़ाइन करते हैं, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है एआई में। तो इस तरह से आप एआई को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस पुट आउट कर सकते हैं, जो भी आपको डाउट्स हैं उससे उससे रिलेटेड कुछ भी आप पूछ सकते हैं और उसको शॉर्ट करना है, लॉन्ग करना है। साथ ही साथ कुछ एक चीज़ें हैं जैसे मैथमेटिकल इक्वेशंस, राइट। तो सॉल्व एन एग्जाम्पल, तो मैं ये टाइप कर रहा हूँ यहाँ पे, solve an example of math, I don't know, math problem, right. अब मैंने पूछा कि एक एग्जाम्पल मुझे चाहिए, उसको आप सॉल्व कीजिए। Now I have to tell किस एरिया में, मैथ में आपके पास बहुत सारी हो सकती है, although you can get the option automatically, but rather to focus on area आप बता सकते हैं कि again of of calculus, right. तो मैंने बस ये डाला है, तो आपके पास यहाँ पे आ जाता है कि certainly please provide a specific calculus problem. तो यहाँ पे ये क्या है कि ChatGPT आपसे पूछ रहे हैं कि अब मुझे आप अपनी प्रॉब्लम बताइए, then I am going to give you the answer, right. तो अभी you can say I don't have I don't have an option, you please provide me an example. Let's see क्या होता है, I am just exploring, right. तो इस तरह से तो मैंने कहा कि okay, why don't you give me the example, आप क्यों नहीं देते मुझे एग्जाम्पल। तो मैथ uh, की एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम को इसने एज ए एग्जाम्पल जो है वो शो किया है, find the derivative of this function. तो अगर आपको डेरिवेटिव्स के बारे में जानना है, उसके जो एग्जाम्पल प्रॉब्लम्स भी आप ले सकते हैं, राइट। Basic Science Series में हम बायोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को बहुत अच्छे से you know understand करने की कोशिश करते हैं। तो जब इवैल्यूएशन की बारी आती है तो हमें बहुत सारे अलग तरह के क्वेश्चन चाहिए होते हैं। तो अगर आपको एमसीक्यूज चाहिए, MCQs on microbiology, right, on microbiology, So you can say give me ten MCQs with answers, right. अब, अब देखिए आंसर्स भी मैंने पूछा है, W E R answers. I can also type plus explanation, plus explain also in detail. So जो आपको चाहिए वो उस तरह से आप अपना प्रॉम्प्ट डिज़ाइन कीजिए और आपको जो है ये देखिए, अब आई एम सॉरी कि ये, ये इस तरह से ही टाइप करता है, ये it will be continuous typing, तो देखने में आपको दिक्कत हो रही है, तो I just focus on one MCQ। तो आप यहाँ पे देखिए question, what is the primary function of bacteria in the nitrogen cycle. तो आपको एक जनरलाइज्ड माइक्रोबायोलॉजी रिलेटेड क्वेश्चन एमसीक्यू मिल जाते हैं, करेक्ट। तो यहाँ देखिए आपके पास इस तरह से आंसर भी आ गया और आंसर के साथ में एक्सप्लेनेशन भी आ गई। तो अगर आपको इसके बारे में और जानना है तो आप इस तरह कॉपी कर सकते हैं इसका answer, give me more information on this, right. कि आप जानना चाहते हैं नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया क्या होते हैं, तो आप इसको और ज़्यादा इलेबरेट कर सकते हैं और किसी भी चीज़ को इलेबरेट कर सकते हैं, नाइट्रोजन साइकिल को इलेबरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे nitrogen fixation is the answer, right. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। तो अगर आपको आ, ये भी काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, तो लेट्स सी मैंने ये टाइप किया है तो आंसर जो है वो आना चाहिए। ये इसको मुझे थोड़ा सा बताना पड़ेगा। ये देखिए, तो मेरे पास यहाँ पे आ जाता है nitrogen fixing bacteria, give me some more information on this. तो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आ गई है, एग्जाम्पल भी आ गए हैं, बहुत सारे अलग अलग ऑर्गेनिजम्स के बारे में भी आ गया है, मैकेनिज्म के बारे में भी आ गया है, सिग्निफिकेंस के बारे में भी आ गया है। तो मेरे लिए एक टॉपिक जो है रेडी हो गया, राइट। अब मुझे एमसीक्यूज चाहिए थोड़े difficult MCQs but highly difficult MCQs, depending upon जितना इसका डेटाबेस होगा उतनी difficulty level it can increase और decrease. In microbiology biology may be numerical, spelling मुझे ठीक करनी पड़ेगी इसकी, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स बेस्ड, राइट। तो इसमें मैं पूछ के रहा हूँ कि मुझे बहुत डिफिकल्ट एमसीक्यूज दो, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम बेस्ड दो। तो यहाँ पे देखिए I got more challenging MCQs in microbiology, including numerical problems. So what is the efficiency, efficiency of disinfection process if the initial microbial population is 1 million cells and after the process only 100 cell remains? Efficiency आप बताइए अगर आपको 1 million cells, तो आपको यहाँ पे थोड़ा कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, then only you will get the answer. और यहाँ पे इस तरह से मैंने पूछा है तो मेरे पास एक्सप्लेनेशन भी आ गई है और आंसर भी आ गया है। तो कितना बेनिफिट हमें मिल सकता है अगर हम किसी भी चीज़ की प्रिपरेशन कर सकते हैं, तो आप इस तरह से जो है अपने आप को तैयार कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ में आप ये लाइन ज़रूर पढ़िए, ChatGPT can make mistakes. Yes, AI model जो है वो मिस्टेक कर सकते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल मैंने इनकाउंटर किया है, जब आप साइटेशंस को ढूंढने की कोशिश करते हैं तब भी जो है प्रॉब्लम आती है। तो बहुत जगह पे आपको ये इशू हो सकता है जहाँ पे ChatGPT अच्छे से काम ना करे। एक और एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, give me, right, give me a format for my post doctoral fellowship application, application Okay, how should I prepare my research statement. अब मैं थोड़ा अलग ही एरिया में चला गया हूँ जिसमें मैं ये पूछ रहा हूँ कि मुझे अपनी रिसर्च स्टेटमेंट अगर बनानी है और मैं पोस्ट डॉक्टरल फेलोशिप्स के लिए अप्लाई कर रहा हूँ तो मुझे क्या करना चाहिए। लेट्स सी कि क्या आंसर हमें मिलता है। तो ये देखिए यहाँ पे preparing research statement for, uh, PDF application is crucial. तो आपको ध्यान में रखना है ये सारी चीज़ें। ओपनिंग पैराग्राफ आप कैसे होना चाहिए, एजुकेशन बैकग्राउंड आपने देनी है, रिसर्च एक्सपीरियंस देना है, रिसर्च इंटरेस्ट देना है, मेथोडोलॉजी देनी है, सिग्निफिकेंस इंपैक्ट देना है। तो बहुत सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे इंक्लूड हो जाती हैं। तो convert this into, into a table. Randomly मैंने इसको ये कहा कि इसको टेबल में बनाओ। लुक एट दिस, इसने इसका टेबल भी बनाना शुरू कर दिया जिसको आप आराम से कॉपी कर सकते हैं, राइट। तो कहीं भी अगर आपको ये सारी चीज़ें अपने, अपने नोट्स में रखनी है तो ये table I think it's more structured, तो इस तरह आप रख सकते हैं। और अगर मैं कहूँ कि इंक्लूड एग्जाम्पल्स ऑल्सो, इंक्लूड और, और make this specific for, uh, biotechnology PDF application, तो देखिए इसमें क्या चेंज होता है। अगर इसमें कोई चेंज होता है तो देखिए यहाँ पे बायोटेक्नोलॉजी के एग्जाम्पल आने शुरू हो गए। यहाँ पे इन बायोटेक्नोलॉजी आपने क्या किया, कौन से अवार्ड्स हैं, मेथडोलॉजी, राइट। तो ये भी आप कर सकते हैं। और आपने जाना है डिटेल में, give me an example which have the data also. तो अब मैं एक एग्जाम्पल मांग रहा हूँ, तो ये देखिए यहाँ पे इन अ कोड फॉर्मेट जो है वो आनी शुरू हो चुकी है। तो अब एग्जाम्पल मिल चुका है, तो that means completed PhD in biotechnology at ABC university. तो एबीसी यूनिवर्सिटी में आपको क्या करना है कि वहाँ पे आपको अपनी इन्फॉर्मेशन भरनी है। रिसर्च इंटरेस्ट भी आपको दे दिए, देखिए तो आप जो है और डिटेल में जा सकते हैं। मेथोडोलॉजी, क्रिस्पर कैस नाइन टेक्नोलॉजी के बारे में बोला है क्योंकि एक बहुत ही अपडेटेड टेक्नोलॉजी है इन बायोटेक्नोलॉजी, राइट। तो इसीलिए, इसलिए ये कुछ एग्जाम्पल हैं। एस्टेब्लिश सिंथेटिक का माइक्रोबियल कम्युनिटी, हालांकि, अ, अभी मैं पूरा नहीं देख पा रहा हूँ, इसको मैं कॉपी करूँगा, राइट, कॉपी कोड, तो इसको आप पेस्ट कर सकते हैं। रियली इंटरेस्टिंग, राइट। तो अगर आपने और ज़्यादा स्पेसिफिक दे दिया तो ये पॉपुलेट कर देगा उसको भी। नेक्स्ट, कोडिंग आप कर सकते हैं। तो अगर मैं ये कहूँ गिव मी, थोड़ा कॉम्प्लेक्स कोड मांग रहा हूँ मैं, give me a Python script for virtual screening using AutoDock Vina. I mean देखिए, let's see if it can give us the code. तो ये मैं, अब मैंने ये इन्फॉर्मेशन इसमें डाली है कि मुझे एक ऐसी स्क्रिप्ट चाहिए जिससे मैं वर्चुअल स्क्रीनिंग कर सकूं, जिसको मैं अगर रन करूं यूजिंग पाइथन, ये सारे मॉलिक्यूल्स को एक बार में स्क्रीन करे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपके पास स्क्रिप्ट भी आ गई है, आपके पास जो है वो, आ, जो इन्फॉर्मेशन देनी होती है ऑटोडॉक वीना में, वो सारी इन्फॉर्मेशन भी आ गई है। और आपको कुछ नहीं करना है, आपको जो है रिसेप्टर का पाथ देना है, लाइगेंड का पाथ देना है और आउटपुट, अ, डायरेक्टरी देनी है। आपके पास उनकी इन्फॉर्मेशन होगी, जहाँ जो आपका कोऑर्डिनेट्स हैं, मोड्स नौ चाहिए आपको, राइट। आउटपुट, अ, आपकी रन ऑटोडॉक वीना रन होगा और साथ ही साथ आपकी जो वर्चुअल स्क्रीनिंग फाइल है इसको आप रन कर सकते हैं। लुक एट दिस, आपको इसको रन करना पड़ेगा, एरर्स होंगे इसमें और जो जो एरर्स आएंगे वो आप अगेन ChatGPT में डालिए, फिर देखिए किस तरह से आपको रिस्पॉन्स आता है। तो देखिए मैंने अलग अलग चीज़ें आपको इसमें बताने की कोशिश की कि आप सिंपल जो है डे टू डे लाइफ में जो सिंपल क्वेश्चन होते हैं, अगर हम घर में बैठे हैं तो चार लोग बैठे हैं, कौन कौन सी गेम हम खेल सकते हैं, मैथमेटिक्स प्रॉब्लम्स अगर आपके आपको सॉल्व करनी है तो उसका एग्जांपल भी आप ले सकते हैं, एमसीक्यूज़ आपको जानने हैं, उनकी एक्सप्लेनेशन जाननी है उसके बारे में भी आप जान सकते हैं, कोई एप्लीकेशन आप क्रिएट करें किसी भी फेलोशिप के लिए वो आप क्रिएट कर सकते हैं, कोड्स, कंप्यूटर कोड्स आप क्रिएट कर सकते हैं, अपनी सीवीज आप क्रिएट कर सकते हैं, उसका एग्जाम्पल तो मैंने दिया नहीं। तो कुछ एक चीज़ें मैंने बताई हैं, बाकी आप खुद सोचिए। तभी ये कहते हैं कि एआई अपने आप में जो है वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, लेकिन आपको किस तरह से एआई से मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन बाहर निकालनी है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, हालांकि मैंने बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे कवर नहीं की हैं, लेकिन आप उनको एक्सप्लोर कीजिए, देखिए किस तरह से जो है वो रिजल्ट्स आते हैं। और ChatGPT से भी आप पूछ सकते हैं। देखिए आपके दिमाग में है, how can I effectively use ChatGPT for my studies. Usually spelling errors जो हैं वो ऑटोमेटिकली जो है ये करेक्ट कर लेता है, but you need to be careful. तो मैंने ChatGPT को ही पूछ लिया कि मैं आपको जो है ChatGPT को किस तरह से बेस्ट यूज़ कर सकता हूँ। तो आपके पास आ जाता है कॉन्सेप्ट क्लैरिफिकेशन। अगर आपको कोई कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आ रहा है तो आप उसको जो है वो उसमें डालिए, आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। प्रॉब्लम सॉल्विंग भी की जा सकती है, आपके पास कोई प्रॉब्लम उसको सोल्यूशन भी आपको मिल सकता है, हालांकि it can make mistakes. Brainstorming भी किया जा सकता है, अल्टरनेटिव आइडियाज आप निकाल सकते हैं। राइटिंग असिस्टेंट, आपकी ग्रामर बड़ी आसानी से ठीक हो सकती है इसमें। लैंग्वेज लर्निंग, आप कोई लैंग्वेज जाना चाहते हैं उसकी वोकेबुलरी के बारे में इंफॉर्मेशन आपको चाहिए। कोड असिस्टेंस, प्रोग्रामिंग आप कर सकते हैं। रिसर्च एड, तो आप एक पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में पूछ सकते हैं और ChatGPT आपको रिसर्च करके बता सकता है। Time management and study tips भी आपको मिल सकते हैं। Mock interviews you can also create. तो अगर आप ChatGPT को एक तरह से कहिए कि interview, just act like interviewer and ask questions on this one. Reviewing notes, notes भी रिव्यू किए जा सकते हैं। Critical thinking, programming challenges, so many things. So आप देखिए लास्ट में क्या लिखा है, remember that while ChatGPT can be helpful study tool, it is important to verify information from other resources that can be used as supplementary to your primary learning resources. तो ये जो है ये एक तरह की डिस्क्लेमर सभी में होता है, ये आपको ध्यान में रखना है और आपको खुद डिटेल में रिसर्च करनी है। एरर सभी से हो सकती हैं, गलतियां सभी से हो सकती हैं, एआई से भी गलतियां हो सकती हैं। तो आप जो है दो तीन रिसोर्सेज से कंफर्म कीजिए वो इन्फॉर्मेशन। यूजुअली आपको जो है वो इन्फॉर्मेशन जो मिलेगी वो काफ़ी सही होगी, लेकिन अगर ऐसे कोई टॉपिक को आप सर्च करें जिसके जिससे रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है तो LanguageModel जो है आपको गलत इन्फॉर्मेशन भी दे सकते हैं। उस चीज़ का आपने ध्यान रखना है और आपने ये भी ध्यान रखना है कि आप अनएथिकल इन्फॉर्मेशन जो है एआई से ना जो लें, बेटर वही है। आप अपने को ग्रो करने की इन्फॉर्मेशन लीजिए, अपने को इंप्रूव करने की इन्फॉर्मेशन लीजिए, डिस्ट्रक्टिव इन्फॉर्मेशन ना लें और इसको जितना हो सके उतना अपने बेनिफिट के लिए यूज़ कीजिए। तो उम्मीद करूँगा आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा होगा, कुछ एक चीज़ें आपको जो है क्लैरिफाई हुई होंगी। अगर हुई हैं तो प्लीज़ चैनल में बने रहिए और मिलेंगे अगले वीडियो में जिसमें इसी तरह की अलग अलग चीज़ें जो हैं एक्सप्लोर हम लोग साथ में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।